सो नमस्कार दोस्तों, मैं विजय शंकर चौहान स्वागत करता हूं आप सभी का इस ज्ञान गंगा यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में ट्रेन संख्या 15017 के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी दूंगा, जैसे कि ट्रेन की चलने की टाइमिंग क्या है, ट्रेन कौन से स्टॉप पे कितना समय के लिए ठहराव लेती है और किस क्लास में आप टिकट लेते हैं तो कितना किराया लगने वाला है, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप जानकारी दूंगा। तो दोस्तों इस ट्रेन की डिटेल्स की हम बात करें तो ये ट्रेन Lokmanya Tilak टर्मिनस से रवाना होती है और ये ट्रेन जबलपुर, इटारसी, इलाहाबाद, प्रयागराज जंक्शन, भदोही, वाराणसी, मऊ होते हुए गोरखपुर तक के लिए चलाई जाती है, जो कि ये ट्रेन सप्ताह में पूरे दिन चलती है। इस ट्रेन की अगर हम टाइमिंग की बात करें तो ये ट्रेन सुबह छः बज के पैंतीस मिनट पर रवाना होती है Lokmanya Tilak टर्मिनस से और शाम को ये ट्रेन छः बज के चालीस मिनट पर आपको गोरखपुर जंक्शन पहुंचाती है। यात्रा के दौरान दोस्तों ये ट्रेन 1713 किलोमीटर की दूरी 36 घंटा 5 मिनट में तय करती है और इस ट्रेन की अगर हम एवरेज स्पीड की बात करें तो ट्रेन 47 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से चलती है। सो दोस्तों इस ट्रेन में कोटा और क्लासेस की हम बात करें तो इस ट्रेन में सभी प्रकार के क्लास उपलब्ध हैं, फर्स्ट एसी को छोड़ के। यहाँ पे आपको 2 सीटिंग, स्लीपर, 3 टीयर और 2 टीयर की सुविधा मिल जाएगी। साथ ही में अगर कोटा बताएं तो दोस्तों इस कोटा में आपको तत्काल का कोटा हटा दिया गया है। अभी इस ट्रेन में तत्काल की बुकिंग नहीं हो रही है, इसके पहले इस ट्रेन में तत्काल की बुकिंग होती थी। बाकी सारे कोटा उपलब्ध हैं, जनरल, सीनियर सिटीजन, दिव्यांग और लेडीज कोटा के तहत आप इसमें टिकट ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे इस ट्रेन में अगर हम किराए की बात करें तो अगर आप Lokmanya Tilak टर्मिनस से गोरखपुर के लिए 2 सीटिंग में टिकट लेते हैं, सेकेंड सीटिंग में जनरल में, तो आपको लगेगा चार सौ बीस रुपये, स्लीपर में छः सौ अस्सी रुपये और 3 टीयर में अट्ठारह सौ दस रुपये का किराया लगेगा। वहीं 2 टीयर की बात की जाए तो छब्बीस सौ पच्चीस रुपये का आपको किराया देना होगा। यहाँ पे दोस्तों इस ट्रेन के जो टोटल 64 स्टॉप दिए गए हैं, यहाँ पे मैं इन सभी स्टेशनों की जानकारी बिल्कुल आपको टाइम के साथ में बताऊंगा, तो इस वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इस ट्रेन के स्टॉप की डिटेल्स को। 15017 काशी एक्सप्रेस अपने निर्धारित समय Lokmanya Tilak टर्मिनस से छः बज के पैंतीस मिनट पर रवाना होती है और यहाँ से निकलने के बाद इस ट्रेन का 2 नंबर स्टॉप आता है थाने। यहाँ पे ट्रेन छः बज के अंठावन मिनट पे पहुँचती है, 2 मिनट ठहराव लेती है और फिर यहाँ से अपने सफ़र के लिए रवाना होती है। पहुँचती है ये ट्रेन कल्याण और कल्याण में ट्रेन की टाइमिंग हो जाती है सुबह सात बज के सत्रह मिनट। यहाँ पे ट्रेन 3 मिनट ठहराव लेती है और फिर यहाँ से अपने सफ़र के लिए निकलती है। इस ट्रेन का दोस्तों 4 नंबर स्टॉप आता है जो कि होता है नासिक रोड और ट्रेन नौ बज के पचपन मिनट पे पहुंचती है। यहाँ, यहाँ पे ये गाड़ी 5 मिनट के लिए ठहराव लेती है, फिर अपने सफ़र के लिए रवाना होती है। इसके बाद दोस्तों इस ट्रेन के काफ़ी सारे छोटे-छोटे स्टेशन आते हैं, जैसे कि लसन गांव, मनमाड़ जंक्शन में गाड़ी की टाइमिंग हो जाती है ग्यारह बज के तेरह मिनट और यहाँ पे ये ट्रेन 2 मिनट ठहराव लेती है और फिर यहाँ से रवाना होती है। अगला स्टेशन आता है दोस्तों चालीस गांव, पचोरा और जलगांव। इस ट्रेन का एक बड़ा स्टॉप है और यहाँ पे ये ट्रेन एक बज के आठ मिनट पे पहुँचती है।
दो मिनट के लिए ठहराव लेती है और 405 किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये ट्रेन तय की रहती है। यहाँ से निकलने के बाद गाड़ी पहुँचती है भुसावल और भुसावल में ट्रेन की टाइमिंग हो जाती है दिन में दो बजे। यहाँ पे ये गाड़ी पाँच मिनट ठहराव लेती है और फिर यहाँ से निकलती है अपने अगले सफ़र के लिए। इस गाड़ी का दोस्तों ग्यारह नंबर स्टॉप आता है रावेर, इसके बाद बुरहानपुर और तेरह नंबर इस ट्रेन का स्टॉप आता है खंडवा। और खंडवा में ट्रेन की टाइमिंग हो जाती है शाम को चार बज के सैंतीस मिनट और यहाँ पे ये ट्रेन तीन मिनट ठहरा, तीन मिनट ठहराव लेने के बाद फिर अपने सफ़र के लिए निकलती है। इस गाड़ी का दोस्तों अगला स्टॉप आता है तलौझा, छनेरा, खिड़कियाँ, हरदा और टिमरनी, बुरहानपुर। दोस्तों यहाँ पे मैंने जितने स्टॉप बताया ये ट्रेन छोटे-छोटे स्टॉप पे ठहराव लेती है और ये बहुत छोटे-छोटे स्टॉप हैं, इसलिए मैं आपको यहाँ पे टाइमिंग नहीं बता रहा हूँ। ट्रेन बुरहानपुर के बाद पहुँचती है इटारसी जंक्शन और गाड़ी यहाँ पे आठ बजे चालीस मिनट पे पहुँचती, आठ बज के चालीस मिनट पे पहुँचती है। यहाँ पे दस मिनट ठहराव लेती है और ये ट्रेन यहाँ तक सात सौ छत्तीस किलोमीटर की दूरी तय की रहती है। यहाँ से निकलने के बाद इस ट्रेन का अगला स्टॉप आता है सुहागपुर, पिपरिया, गढ़वारा, करेली, नरसिंहपुर, श्रीधाम, मदन महल। और गाड़ी यहाँ पे मदन महल में पहुँचती है दोस्तों बारह बज के अठारह मिनट रात में और ट्रेन यहाँ पे दो मिनट ठहराव लेती है। यहाँ पे इस ट्रेन को दूसरा दिन स्टॉप होता है और ट्रेन नौ सौ सतहत्तर किलोमीटर की दूरी यहाँ तक तय की रहती है। यहाँ से निकलने के बाद ट्रेन पहुँचती है जबलपुर और जबलपुर में गाड़ी की टाइमिंग हो जाती है पैंतीस मिनट। यहाँ पे ट्रेन दस मिनट के लिए ठहराव लेती है जबलपुर में और यहाँ तक ये गाड़ी नौ सौ इक्यासी किलोमीटर की दूरी तय की रहती है। यहाँ से दोस्तों जब ट्रेन रवाना होती है तो पहुँचती है सिहोरा और इसके बाद आता है इस ट्रेन का बड़ा स्टॉप कटनी। ट्रेन दो बजे पहुँचती है। यहाँ पे ये गाड़ी पाँच मिनट के लिए ठहराव लेती है और एक हज़ार बहत्तर किलोमीटर की दूरी यहाँ तक तय की रहती है। यहाँ से निकलने के बाद ये ट्रेन पहुँचती है मैहर, सतना और सतना में गाड़ी की टाइमिंग हो जाती है तीन बज के पैंतालीस मिनट। ट्रेन यहाँ पे पाँच मिनट ठहराव लेती है और फिर यहाँ से अपने सफ़र के लिए रवाना होती है। यहाँ पे दोस्तों इस ट्रेन का जो लास्ट स्टॉप होता है सतना मध्य प्रदेश में और इसके बाद ये ट्रेन पहुँचती है मानिकपुर। मानिकपुर में ट्रेन की टाइमिंग हो जाती है पाँच बज के पच्चीस मिनट और ये ट्रेन उत्तर प्रदेश में पहुँचती है सुबह सुबह और पाँच मिनट यहाँ पे ठहराव लेती है। यहाँ से निकलने के बाद ये ट्रेन पहुँचती है शंकरगढ़, नैनी और फिर इस ट्रेन का बड़ा और फिर इस ट्रेन का बड़ा स्टॉप आता है प्रयागराज। ट्रेन सात बज के पचपन मिनट पे पहुँचती है। यहाँ पे ये ट्रेन बीस मिनट के लिए ठहराव लेती है। इस गाड़ी का यहाँ पे इंजन चेंज किया जाता है और फिर यहाँ से ये ट्रेन भदोही वाले रूट पे निकलती है। पहुँचती है ये ट्रेन दोस्तों अपने अगले स्टॉप पे फाफामऊ और गाड़ी की टाइमिंग हो जाती है आठ बज के तिरपन मिनट। यहाँ पे ये ट्रेन एक मिनट के लिए ठहराव लेती है और फिर यहाँ से अपने सफ़र के लिए रवाना होती है। बीच में दोस्तों इस ट्रेन के कुछ छोटे स्टॉप आते हैं, जैसे कि सराय चंडी, फूलपुर, उग्रसेनपुर और जंघई। जंघई में गाड़ी की टाइमिंग हो जाती है दस बज के छः मिनट। यहाँ पे ट्रेन दो मिनट ठहराव लेती है और फिर यहाँ से रवाना होती है। इस ट्रेन का तिरालीस नंबर दोस्तों स्टॉप आता है सराय कंसराय और इसके बाद सुरियावा, मोड़, भदोही। भदोही में गाड़ी की टाइमिंग होती है दस बज के सत्तावन मिनट और यहाँ पे ट्रेन एक मिनट के लिए ठहराव लेती है और चौदह सौ अड़तीस किलोमीटर की दूरी ये भदोही तक ट्रेन की रहती है। यहाँ से निकलने के बाद ये ट्रेन पहुँचती है परसीपुर, कपसेटी, सेवाईपुरी और वाराणसी। इस ट्रेन का पचास नंबर स्टेशन आता है वाराणसी बनारस और यहाँ पे ट्रेन दिन में एक बजे पहुँचती है, दस मिनट के लिए ठहराव लेती है और चौदह सौ बयासी किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये ट्रेन ठहराव, यहाँ तक ये ट्रेन तय की रहती है। वाराणसी से रवाना होने के बाद ये ट्रेन पहुँचती है औड़िहार जंक्शन, सहदात, जखनिया, दुल्लहपुर, मऊ। तो दोस्तों यहाँ पे जो बीच बीच में मैं छोटा स्टॉप बता रहा हूँ, इनकी टाइमिंग नहीं बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे बीच में ट्रेन एक एक मिनट के लिए ठहराव लेती है, किसी पे दो मिनट। मऊ में इस गाड़ी की टाइमिंग हो जाती है तीन बज के बीस मिनट और यहाँ पे ट्रेन पंद्रह सौ पचहत्तर किलोमीटर की दूरी तय की रहती है, पाँच मिनट यहाँ पे ठहराव लेती है और फिर यहाँ से रवाना होती है। मऊ से रवाना होने के बाद इस ट्रेन के फिर कुछ छोटे स्टॉप आते हैं, जैसे Indara junction, Belthara road, Lar road, Salempur और भटनी। भटनी दोस्तों जंक्शन आता है और भटनी में गाड़ी की टाइमिंग हो जाती है शाम को चार बज के पचपन मिनट और यहाँ पे ये ट्रेन पाँच मिनट ठहराव लेती है और भटनी जंक्शन से दोस्तों आपको गोरखपुर और बिहार जाने के लिए दो लाइन कटती है, जिससे अगर आप बिहार जाने वाले हैं तो भटनी से ट्रेन को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद ये ट्रेन पहुंचती है अपने बासठ नंबर स्टॉप पे देवरिया सदर और गाड़ी शाम को पाँच बज के बीस मिनट पे पहुंचती है, पाँच मिनट ठहराव लेती है और फिर यहाँ से निकलती है। अगला दोस्तों इस ट्रेन का तिरसठ नंबर स्टॉप आता है चौरी चौरा और चौरी चौरा में गाड़ी की टाइमिंग हो जाती है पाँच बज के अड़तालीस मिनट। गाड़ी यहाँ पे दो मिनट ठहराव लेती है और फिर यहाँ से रवाना होती है। तो दोस्तों गोरखपुर इस ट्रेन का लास्ट स्टॉप होता है चौंसठ नंबर और फाइनली ये ट्रेन शाम को छः बज के चालीस मिनट पे आपको गोरखपुर जंक्शन सत्रह सौ तेरह किलोमीटर की दूरी ये ट्रेन छत्तीस घंटा पाँच मिनट में तय करती है। तो दोस्तों जिस तरह से हमने आपको यहाँ पे ट्रेन संख्या पंद्रह जीरो सत्रह के बारे में कंप्लीट जानकारी दिया है, अगर आप किसी और ट्रेन के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद है तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।